तो हाँ जी गाइस, आज आ गया है मेरे पास एक नया बॉक्स जो कि है पोको की तरफ से, जिसको हम करने वाले अनबॉक्स और आपको बताने वाले हैं इसके अंदर क्या कुछ चीजें भर की दी गई है। ये poco M four Pro और ये इस बार फोर जी वर्जन के साथ आया है। याद होगा आपको कुछ दिन पहले हमने इसका फाइव जी वर्जन अनबॉक्स किया था। अच्छा, वो फोन काफी सही था फाइव जी के हिसाब से अपने बजट के अंदर, और सेम प्राइस के ऊपर यहाँ पे इन्होंने एक फोर जी फोन भी लॉन्च कर दिया। अब देखो इसका लॉजिक क्या है, मतलब दो दो फोन्स क्यों, सीधी सी बात है। देखो यहाँ पे जब फाइव जी फोन आता है वो थोड़ा सा बजट बढ़ जाता है, तो उसको कम करने के लिए हल्का फुल्का कॉम्प्रोमाइज कर दिया, जिसकी एमोलेड डिस्प्ले नहीं था। जब बात आती है यहाँ पे फोर जी फोन की, फोर जी फोन इसलिए लाया जाता है जिनको फाइव जी की इतनी डिमांड नहीं है, उनको चाहिए भरपूर स्पेक्स, तो उनके लिए कुछ ऐसा फोन बनाया जाता है। तो चलो इस फोन की यू एस बी एमोलेड डिस्प्ले तो आप समझ गए हो, बट और भी बहुत कुछ है। डब्बा खोलते हैं। वैसे अनबॉक्सिंग मैं पहले कर चुका हूँ, फोन सेटअप भी कर चुका हूँ, फोन को यूज भी कर रहा हूँ, और आपका भाई बहुत टैलेंटेड है भैया, दोबारा से पैकिंग कर दी है, तो वीडियो को लाइक कर दो इसी बात पे। और देखो ऐसी अनबॉक्सिंग तो हम और लाने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। सबसे पहले हमारा फोन आ जाता है, उसके बाद यहाँ पे एक व्हाइट कलर का गत्ता, then यहाँ पे डब्बे में से निकलता है एक और डब्बा जो कि बाहर नहीं आने का मान रहा, जिसके ऊपर पोको की ब्रांडिंग है। इसके अंदर औजार निकल जाता है आपके सिम को अंदर बाहर करने के लिए। एक टी पी यू कवर जो कि ठीक है, बट मैं इस फोन में लगा लेने वाला, वो क्यों मैं आपको बताता हूँ। कुछ प्रेम पत्र भी मिले, बाद में पढ़ेंगे आराम से। और इसके अंदर हमें देखने को मिल जाती है हमारी यू एस बी केबल, और भैया तैंतीस वॉट की यहाँ पे ब्रिक मिल जाएगी जिससे आप चार्जिंग करेंगे। ऑब्वियसली कहीं आप डायरेक्ट तो नहीं लगाते हो फोन को सॉकेट में, इसकी जरूरत पड़ती है, लगाना पड़ता है। वैसे अगर आप फोन के पीछे यहाँ पर देखोगे तो एक स्क्रीनशॉट मारोगे तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो, तो वहां आपको आप स्पेक्स पता चल जाएंगे कि फोन में क्या कुछ देखने को मिल रहा है। ओवरऑल बताऊंगा मैं आपको भी। हम किस लिए बैठे हैं, सिर्फ डब्बा थोड़ी खोलते हैं, सारा कुछ बताते हैं। बट एक चीज जैसे कि यहाँ पे मेड इन इंडिया भी लिखा है, आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट मेरे को मिला है, और जितना मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ रैम मैनेजमेंट को सही लगी। फोन दिखाया नहीं, पहले रैम मैनेजमेंट बता दी, क्या बात है। देखो भैया हमने अनबॉक्सिंग के लिए दोबारा पैक कर दिया था, तो पन्नी पैक नहीं कर पाए, इतना टैलेंट नहीं है। तो ये रहा हमारा स्मार्टफोन, कैसा लग रहा है गाइस बताना मेरे को। एक चीज की तारीफ करना चाहूंगा यार, इन हैंड फील काफी सही लगी मेरे को एज अ फर्स्ट इंप्रेशन। एक और चीज की तारीफ करते हैं पोको के बारे में। यहाँ पे दो फोन है मेरे पास, दोनों ही पोको के। एक है Poco M four Pro five G और यहाँ पे जो अभी अभी हमने अनबॉक्स किया फोर जी। देखो यार बजट के अंदर जितने भी फोन आते हैं ना वो काफी सिमिलर होते हैं, बट एक चीज में पोको स्टैंड आउट करता है, वो है डिजाइन। मतलब और कोई ब्रांड डिजाइन में कुछ इतना कॉम्पिटिशन कर ही नहीं रहा, डिजाइन के बारे में कोई सोच ही नहीं रहा। एक ये ब्रांड है जो कि डिजाइन में इनोवेशन कर रहे हैं। भाई साहब ये फोन्स देखो, ये मार्केट में एकदम से स्टैंड आउट करते हैं, ऐसा कोई और ब्रांड बना रहा है नहीं। So kudos to Poco team कि ये डिजाइन इनोवेटर का टैग इनको मैंने दिया है।
जो कि अच्छा लगता है। अब देखो ऐसा नहीं है कि हम तारीफ कर रहे हैं तो पोको भैया आप बिगड़ जाओ, ऐसा नहीं, अच्छा काम है तो अच्छा काम करना है, ठीक है ना, कंटिन्यू करना है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
तो ओवरऑल यहाँ पे डिजाइन लैंग्वेज मुझे काफी अच्छी लगी। पीछे का जो कैमरा मॉड्यूल है वो काफी सही लग रहा है, ब्लैक ब्लैक प्रॉपर, और इसके ऊपर पोको की ब्रांडिंग भी लगी हुई है। और नीचे का जो आप टेक्सचर देखो ना, ये पॉलीकार्बोनेट बैक है, बट ये जो टेक्सचर है वो काफी अच्छा है, मैट फिनिश के साथ आ रहा है और यहाँ पे कोई फिंगरप्रिंट नहीं छपते। एंड यही वजह थी कि मैं इस पे अब कवर नहीं लगाने वाला, क्योंकि ना ही फिंगरप्रिंट आएंगे ना जल्दी स्क्रैच आएंगे, तो ये सुंदर भी बहुत लग रहा है, तो कवर नहीं लगा रहा मैं। मैं इसमें एक चीज़ नोट कर रहा था, यहाँ पे ऐसा लग रहा है चार चार कैमरास है, बट तीन ही कैमरास दिए हैं यहाँ पे, बाकी एक फ्लैश और ए आई लिखा हुआ है। और थोड़ा सा बारीकी में लेके जाऊँ तो सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है। और भाई सामने से आपका फोन कुछ ऐसा दिखता है, मतलब अभी आपको डिस्प्ले की रंगीनियत दिख गई होगी, ये है सुपर एमोलेड डिस्प्ले। तो गाइस ये कॉम्पैक्ट फोन है, six point four three inches के डिस्प्ले के साथ आता है और यहाँ पे सुपर एमोलेड है, नाइंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाती है एंड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री भी लगा हुआ है। तो यहाँ पे ओवरऑल अगर मैं डिस्प्ले के बारे में बात करूं तो भाई साहब आपको काफी रिच कलर्स और काफी बढ़िया एक्सपीरियंस मिलने वाला है। व्यूइंग एंगल्स काफी अच्छे हैं और आउटडोर विजिबिलिटी तो बहुत ही बढ़िया है, सात सौ निट्स की ब्राइटनेस है एंड भैया ऊपर तक जाती है हजार तक। एंड जब मैंने इस फोन को लिया पकड़ा तो मैंने सबसे पहले क्या नोट किया, इसमें नाइंटी हर्ट्ज कैसा परफॉर्म कर रहा है एंड नाइंटी हर्ट्ज मुझे एकदम बढ़िया परफॉर्म करता हुआ दिखा, कोई हिकअप्स नहीं, कोई लैग्स नहीं, कोई जिटर्स नहीं। एंड जब फोन ओपन हुआ था तो मैं आपको दिखाऊं सबसे पहले मुझे क्या दिखा, वो था ये ये फोन आ रहा है लेटेस्ट M I U I thirteen के साथ, ये काफी अच्छी बात है। बट ये बैक्ड अप है एंड्रॉइड इलेवन के ऊपर, तो आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व लेटेस्ट नहीं देखने को मिल रहा। बट Xiaomi के फोन में या पोको के फोन में, Redmi के फोन में एक ही चीज की यहाँ पे एक चीज रहती है, क्या रहती है? हाँ <laughs> एक ही चीज की एक ही चीज रहती है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
एक्चुअली में Xiaomi और Redmi और Poco में चेंजेस जो आते हैं वो आते हैं M I U I के साथ। तो यहाँ पे एंड्रॉइड इलेवन मिल रहा है but M I U I thirteen latest है, तो आपको जो जितने भी लेटेस्ट Xiaomi वाले या Poco वाले फीचर्स होते हैं वो सब इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं, which is a good thing. और जैसे मैंने इस फोन को चलाना शुरू किया ना, मुझे हैप्टिक्स काफी डिसेंट लग रहे हैं। एंड जैसे कि मैंने बताया इसके अंदर MediaTek का जी नाइंटी सिक्स लगा हुआ है, which is a sort of gaming processor. तो यहाँ पे गेमिंग कैसी है, B G M I खेल के देख लेते हैं।
Marked a location. Marked a location.
और भाई देखो कंजूसी कहीं नहीं है, L P D D R four X देखने को मिलती है, U F S two point two देखने को मिलती है, which is a good thing. तो हार्डवेयर यहाँ पे अच्छा लगाया गया है। और हाँ, लिक्विड कूलिंग भी है, तो आपका फोन को एकदम ठंडा रखेगा और आपके दिमाग को भी ठंडा रखेगा। एंड ऑल्सो वन थिंग, यहाँ पे आपको डुअल स्पीकर्स ऊपर नीचे डुअल डुअल बाजे मिल रहे हैं, तो आपको सिमेट्रिकल वाले मिल रहे हैं, बजाओ जोर से। हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट है, which is a nice thing. और इसका हेडफोन जैक ऊपर देखने को मिल रहा है, मुझे काफी सही चीज लगती है हेडफोन जैक ऊपर आना। कईयों को नीचे पसंद होगा, मुझे ऊपर ही पसंद है एक्चुअली में, क्योंकि जब मैं हेडफोन लगाते हैं और जो जेब में डाल लेते हैं ना तो वायर ऊपर आ जाती है और फोन सीधा रहता है, तो मुझे ज्यादा अच्छा लगता है। अपनी अपनी प्रेफरेंसेस है भैया सबकी। एंड हाँ, फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है वो साइड पे लगा हुआ है, तो आप आराम से इसको चला सकते हैं, बहुत ही प्यार से चल जाता है। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ थोड़ा सा, अभी फिर आप गुस्सा मान जाओगे भैया दिखाया नहीं आपने। Swift, fast and furious. अच्छा, इसमें भी वो है वर्चुअल रैम जो बोलते हैं ना, up to three G B. बाकी हर एक वेरिएंट के हिसाब से, जैसे कि मैंने बोला आप मेरे पास तो आठ जीबी वाला वेरिएंट है, तो उस हिसाब से मैं तीन जीबी तक इसको बढ़ा सकता हूँ। और हाँ, डिजाइन में एक चीज बताना भूल गया, इसमें I P fifty three की रेटिंग दी गई है, यानी कि इसमें आपको डस्ट है, स्प्लैश प्रूफ स्प्लैश प्रूफ मिलता है। हल्का फुल्का पानी का छींटा गिर गया या बारिश में हल्का फुल्का भीग गया तो कोई बात नहीं। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है बाथ टब में कूद जाओ इसको लेकर, नहीं, ऐसा नहीं करना। रोहित शेट्टी का शो नहीं चल रहा है, फोन है। एंड यस, अब इतना कुछ हमें देखने को मिल ही गया है, तो बैटरी बड़ी होनी चाहिए, चार्जिंग भी अच्छी होनी चाहिए, तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, which is a very nice. And यहाँ पे मैं इस फोन को जैसे कि चला रहा हूँ, मुझे I think दो दिन हो चुके हैं, एंड उस दो दिन के हिसाब से मेरे को यहाँ पे बैटरी काफी ठीक मिल रही है। एक दिन चलती है बड़े मस्त से, मतलब अगले दिन चार्ज करता हूँ सुबह उठ के। और थर्टी थ्री what का चार्जर जो है वो काफी फास्ट है, आराम से फास्ट चार्जिंग कर सकते हो आप। बट मेन चीज रह गई, क्या रह गया, क्या रह गया, एक मिनट, क्या रह गया, ये जो चार चार कैमरास लग रहे थे पर असल में तीन कैमरास है, इसके हमने फोटोज नहीं देखी नहीं कैसी आती है। चलो फोटोज दिखा देता हूँ भैया कैसी खींचता है। उससे पहले बता दूं, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, दो मेगापिक्सल का मैक्रो है और सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा मिलती है। ये बात चलो।
सो गाइज यहाँ पर आपको जो ऑप्शन मिलता है वो है ten eighty P thirty F P S तक का। आप सिक्सटी शूट नहीं कर सकते हैं एंड ना ही फोर के तक जा सकते हैं। बट यहाँ पे कलर्स वगैरह देखोगे तो वीडियो में काफ़ी डिसेंट लग रहे हैं मेरे को। स्काई अच्छे से आ रहा है एंड लीव्स के कलर भी रिटेन होते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल स्टेबिलिटी आप चेकआउट कर सकते हो एंड कलर्स ओवरऑल कैसे आ रहे हैं वो भी थोड़ा सा देख लेना। बाकी मैं थोड़ा सा चल के दिखाता हूँ आपको ताकि स्टेबलाइजेशन का एक आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसी हो जाती है। तो मुझे स्क्रीन पे काफ़ी स्टेबल दिख रहा है, it means stabilization है, फोकसिंग भी हो जाती है, नाइस। सो गाइस यहाँ पर ये मैं फ्रंट कैमरे से कर रहा हूँ, यहाँ पे भी आप ten eighty P thirty F P S तक कर सकते हो। एंड यहाँ पे भी ओवरऑल मुझे जो स्क्रीन पे दिख रहा है वीडियो स्टेबल दिख रही है, आप मुझे बताना। बाकी मुझे कलर्स ठीक लग रहे हैं ओवरऑल।
तो भाई ये था ओवरऑल मेरा अनबॉक्सिंग एंड फर्स्ट इंप्रेशंस यहाँ पर हमारे poco M four Pro गया। आपको ये फोन कैसा लगा मुझे आप कमेंट्स में जरूर से बताइएगा। एंड इवन कि मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाली थी कि ये फोन जो है वो मैं टेस्ट कर रहा हूँ एंड ट्विटर के ऊपर भी डाला था, तो जितने क्वेश्चंस आ रहे हैं उनको मिला जुला के जल्दी इसका रिव्यू भी हम लेकर आएंगे। तो आप अपने कमेंट्स नीचे कमेंट में डाल देना, कमेंट कमेंट में डाल, हाँ जो भी है यार लिख देना और मैं आपको जवाब भी दे दूंगा और हम जल्दी इसका रिव्यू करेंगे तो सारी चीज़ें इंक्लूड कर देंगे। तो ठीक है, अभी के लिए इतना ही। I hope आपको मजा आया होगा। आ गया तो वीडियो को लाइक करके जाना और सब्सक्राइबर बढ़ाओ यार, दो लाख करने हैं फटाफट से। एंड ठीक है, bye bye, keep smiling always, take care guys, tata.